क्या कभी वजन घटाने के और बढ़ जाने के चक्रव्यूह में फंसे हैं आप? जैसे आपने वजन घटाने की कोशिश करना शुरू किया, खाना पीना रोक दिया, एक्सरसाइज किया, टेम्पररीली आपका वेट भी कम हो गया, उसके बाद अचानक फिर धीरे से कुछ अच्छा खाने की इच्छा आने लगी, सेलिब्रेशंस किया, पार्टीज की, वापस से धीरे धीरे वेट बढ़ने लगा। क्या ऐसे किसी फेर में कभी फंसे हैं? क्या जानने की कोशिश की कि ऐसा क्यों हो रहा है? चलिए देखते हैं। दो दो महत्वपूर्ण कारण है इसके। पहला, आपने समझा ही नहीं बराबर से कि ये वजन घटना और बढ़ना होता कैसे है, और दूसरा, मोटिवेशन नहीं रही लंबे समय तक वजन कम करके रखने की। अब इसको और थोड़ा डिटेल में समझते हैं। पहला क्वेश्चन लेते हैं। कभी बचपन का एक किस्सा याद कीजिए जब आप एग्जाम देने जा रहे हो और माता पिता ने आपको कहा हो कि क्वेश्चन को दो बार ध्यान से पढ़ना, पढ़े बिना आंसर मत दिख, मत लिखना। ऐसा क्यों कहा उन्होंने? क्योंकि उनको पता है कि यदि प्रश्न को बराबर नहीं समझेंगे तो उत्तर गलत लिख देंगे। वैसे ही आपने मोटापे को या वजन घटने या बढ़ने की कंडीशंस को नहीं समझा, कारण को नहीं समझा बराबर से, तो डेफिनेटली आपका वजन कम नहीं हो पाएगा। इसीलिए पहले वीडियो में जो पंद्रह कॉज बताए थे, पंद्रह कारण बताए थे वजन घटने के, सॉरी बढ़ने के, ये आपको अच्छे से जानना बहुत जरूरी है। तो चलिए दूसरे कारण की तरफ बढ़ते हैं। हम में से कई लोगों ने L I C policy, term insurance policy, life insurance policy, mediclaim policies ली होंगी। इसके पीछे कारण क्या है? क्योंकि हमें डर है कि कहीं हमारे जाने के बाद, गुजर जाने के बाद हमारे परिवार वालों का क्या होगा। ये डर, यही मोटिवेशन है ये एल I C policies और इस तरह की पॉलिसीज लेने के पीछे। पिछले वाले वीडियो में जब मैंने ये बताया था कि मोटापे से क्या-क्या खतरे हमारी ज़िंदगी में आ सकते हैं, क्या-क्या बीमारियां आ सकती हैं, साथ ही साथ हो सकता है इससे हमारी मृत्यु भी हो जाए। यदि ये हमें बराबर तरीके से समझ में आ जाए तो हम मोटापे से डरने लगेंगे। ये डर हमारे सबकॉन्शियस माइंड को प्रेरित करेगा कि हम कॉन्स्टेंटली वेट कम करने के पीछे काम करते रहें, और अगर ऐसा हुआ तभी लंबे समय तक हम बिना किसी अड़चन के हर मुसीबत को पार करके वजन कम करने के लिए हमेशा कार्यरत रहेंगे। तो अब हमने समझ लिया दो कारण हैं। पहला, अच्छे से समझें कि वेट बढ़ क्यों रहा है ताकि सही रास्ता चुन पाए, और दूसरा, ये जो डर है कि मोटापा हमारे लिए खतरा बन सकता है, कितना बड़ा, इस डर को मोटिवेशन बनाकर लगातार कोशिश करते रहें वजन कम करने के लिए। यदि ये दो चीजें जो मैंने पिछले दो वीडियो में अच्छे से समझाई हैं, ये आप समझ गए, तभी आपको अब जो मैं ओबेसिटी पे या मोटापे पे कम करने के लिए जो वीडियोस आपको बताने देने वाली हूँ, उन वीडियोस का एक्चुअल लाभ आपको हो पाएगा।
नमस्कार, स्वागत है आपका आपके YouTube चैनल में जिसका नाम है my expert doctor. मैं आपके साथ हूँ डॉक्टर शालिनी सिंह सालुंके, आपकी कंसल्टेंट फिजिशियन। तो चलिए आज के वीडियो पे आगे बढ़ते हैं। weight management को एक बिल्डिंग की तरह इमेजिन कीजिए। तो जिस तरह एक बिल्डिंग, एक कंस्ट्रक्शन चार पिलर्स पे, चार स्तंभ पे खड़ा रहता है, उसी तरह ये पूरा वेट का जो मैनेजमेंट है ये चार स्तंभों पे खड़ा हुआ है। पहला पिलर क्या है? न्यूट्रिशन, खाने पीने में जो भी आपको संभालना है वो। दूसरा फिजिकल एक्सरसाइज, तीसरा आपके बिहेवियर में आप क्या चेंज कर सकते हो, और चौथा है मेडिकल मैनेजमेंट। इन चारों पिलर्स को हम तीन हेडिंग्स के अंदर डिस्कस करेंगे। पहला, इसका फोकस क्या है, लक्ष्य क्या है। दूसरा, ये क्यों जरूरी है, और तीसरा, इसमें हम क्या-क्या देखने वाले हैं। ये पूरे वीडियो में मैं आपको इन चार पिलर्स का एक ओवरव्यू दूंगी कि हर एक पिलर की इंपॉर्टेंस क्या है और क्या-क्या चीजें इसके अंदर हम देखने वाले हैं। इसको डिटेल में हम आने वाले वीडियोस में कवर करते जाएंगे। चलिए तो पहला पिलर उठाते हैं जिसका नाम है न्यूट्रिशन। इसका लक्ष्य क्या है, फोकस क्या है कि किस तरह आप कैलोरी इंटेक को रिस्ट्रिक्ट कर सकते हो, कम कर सकते हो बिना शरीर के न्यूट्रिशन को नुकसान पहुंचाए। अगर आपको हमारे द्वारा दी गई जानकारियां अच्छी लग रही हैं तो लाइक बटन दबाकर हमें प्रोत्साहित कीजिए, ज्यादा से ज्यादा लोगों के साथ शेयर कीजिए ताकि इससे उनका भी फायदा हो पाए। अगर आपको आपके स्वास्थ्य से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन है तो कमेंट बॉक्स पे डालिए, हम इसका आंसर जल्द से जल्द देने की कोशिश करेंगे। साथ ही साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए और बेल आइकन दबाना मत भूलिए ताकि हमारे आने वाले वीडियोस के बारे में आपको नोटिफिकेशंस मिलते रहें। इसका, इसकी ज़रूरत क्या है? कई बार ऐसा होता है कि हम बिना सोचे समझे खा लेते हैं, हम ध्यान नहीं देते कि हम जो खा रहे हैं उसमें कैलोरीज कितनी है, उसकी हमारे शरीर को ज़रूरत है कि नहीं। तो ऐसे अनथॉटफुल मील्स अगर हम लेंगे तो इससे हमारे शरीर में कैलोरी बढ़ेगी, साथ ही साथ हो सकता है कि उसकी क्वालिटी जो है, न्यूट्रिशनल क्वालिटी, वो कम हो जाए। अब कैलोरीज एक्चुअली में होती क्या है ये समझने के लिए आप समझिए, जो भी आप खाते हो, कोई भी खाना खा रहे हो तो उसमें carbohydrate, protein, fat, vitamins, minerals, पानी और फाइबर, इतने तत्व होते हैं। इसमें से केवल कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन और फैट यही तो टूटने के बाद, मतलब डाइजेशन के बाद आपको एनर्जी प्रोवाइड करता है शरीर की एक्टिविटी के लिए। अब अगर ध्यान साइंटिफिक तरीके से देखा जाए तो एक ग्राम प्रोटीन को आप अगर 100% डाइजेस्ट करते हो तो 4 कैलोरी एनर्जी निकलेगी। एक ग्राम कार्बोहाइड्रेट को 100% डाइजेस्ट करोगे तो 4 कैलोरी निकलेगी। एक ग्राम फैट को पूरा डाइजेस्ट करोगे तो 9 कैलोरीज निकलेगी। इसका मतलब क्या हुआ कि सपोज फॉर एग्जांपल आपने 2 चपाती खाई एक चम्मच घी लगा के, तो 2 चपाती में 15, मीडियम साइज चपाती की बात करें तो 15 ग्राम कार्बोहाइड्रेट होते हैं, 3 ग्राम प्रोटीन होता है, 5 ग्राम फैट होता है एक चम्मच घी में।
तो इसकी कैलोरी काउंट करें तो एक ग्राम से चार कैलोरी बनती है तो पंद्रह ग्राम से साठ बनेगी, एक ग्राम प्रोटीन से बनती ही चार कैलोरी तो तीन ग्राम से बारह बनेगी, और एक ग्राम फैट से नौ कैलोरी बनती है, मतलब पांच ग्राम से पैंतालीस बनेगी। जोड़ करके देखेंगे तो एक सौ सत्रह कैलोरी। इसका मतलब अगर आप दो चपाती और एक चम्मच घी को पूरी तरह पचा लेते हो तो आपको एक सौ सत्रह कैलोरी एनर्जी मिलेगी। एनर्जी को नापने का एक तरीका, जैसे लंबाई दूरियों को हम किलोमीटर में नापते हैं, दूध को हम लीटर में नापते हैं, तो एनर्जी को कैलोरी में नापते हैं। तो इतनी एनर्जी आपको मिलेगी। अब ये एक्सेस कैलोरी क्या होती है? रमेश और सुरेश, आपको जो पसंद आए उसका एक एग्जाम्पल ले लेते हैं। चलिए सुरेश का लेते हैं। सुरेश एक लड़का है लगभग तीस साल का, IT industry में काम करता है। तो सुरेश सुबह सुबह नाश्ते में दो आलू पराठा और एक, एक कटोरी दही खाता है, उसमें उसको साढ़े चार सौ कैलोरी मिलती है। लंच में उसको भूख लगी, उसने फिर दो छोले भटूरे खा लिए, एक प्लेट चिकन बिरयानी खा लिया और एक केन कोक का पी लिया, उसमें हो गई पंद्रह सौ कैलोरी। फिर उसने खाया शाम के नाश्ते में दो चीज़ बर्गर और एक ग्लास कोक, जिसमें जिससे उसको मिली आठ सौ कैलोरी। रात के खाने में उसने एक वेज मंचूरियन लिया और एक प्लेट फ्राइड राइस लिया, वापस से उसने कोक या कॉफ़ी जो उसके मन में आया उसने लिया, बारह सौ कैलोरीज रात के खाने की हो गई। तो कुल मिला के अपन देखेंगे तो चार हजार कैलोरी के आसपास उसने पूरे दिन में ले ली। अब क्योंकि वो IT industry में काम करता है, यूजुअली सिडेंटरी लाइफस्टाइल है उसकी, एक्सरसाइज वगैरह नहीं करता है वो, तो उसकी रिक्वायरमेंट है दो हज़ार किलो कैलोरीज की कैलोरीज की। तो दो हज़ार कैलोरी की रिक्वायरमेंट में अगर वो चार हज़ार कैलोरी लेता है तो लगभग दो हज़ार कैलोरी उसकी एक्सेस कैलोरी हो गई, मतलब इस कैलोरी की उसको ज़रूरत नहीं है, तो ये जो कैलोरी है एक्सेस कैलोरी उसके शरीर में फैट की तरह जमा हो जाएगी। तो ये एक्सेस कैलोरी का कॉन्सेप्ट हुआ। अब ये सब समझ लिया हमने। अब हम ये देखेंगे कि अगर हम ये न्यूट्रिशन वाले पिलर में आगे बढ़ते हैं तो हम क्या-क्या चीज़ें देख पाएंगे। आगे जाके हम देखेंगे कि कैलोरी काउंट कैसे करते हैं, अपने दिन की मील्स कैसे प्लान करते हैं। दूसरा, बेसिक अंडरस्टैंडिंग समझेंगे हम फैट स्टोरेज की, वसा जमा कैसे होता है और वेट गेन में कैसे कॉज करता है। हम ये देखेंगे कि कौन से खाने हमको बिल्कुल नहीं खाने चाहिए या कम खाने चाहिए, कौन सा खाना हमको ज़रूर खाना चाहिए ताकि हमारा वेट कॉन्स्टेंटली लॉस होता रहे। डाइट प्लान्स के बारे में आपने सुना ही होगा, कीटोजेनिक डाइट प्लान होता है, इंटरमिटेंट फास्टिंग होती है, लो फैट डाइट होता है। इसके अलावा और भी काफ़ी सारे डाइट प्लान्स होते हैं, उनके बारे में हम जानेंगे। साथ ही साथ ये जानेंगे कि आपके लिए कौन सा डाइट प्लान बेस्ट है। चलिए अब दूसरा पिलर देखते हैं। दूसरा है फिजिकल एक्सरसाइज। फिजिकल एक्सरसाइज में फोकस किस चीज़ पे किया गया है कि जो आप कैलोरीज ले रहे हो उसको बर्नआउट कैसे करना है, जलाना कैसे है, एनर्जी कम ज़्यादा से ज़्यादा यूज कैसे करनी है। क्योंकि इसकी ज़रूरत क्यों है, अगर आप ज़्यादा कैलोरी यूज़ करोगे तो एक कैलोरी डेफिसिट क्रिएट होगी, कमी क्रिएट होगी बॉडी में। तो जब शरीर में एनर्जी कम है तो वो फैट को मोबिलाइज करेगा, फैट फैट को डिसॉल्व करेगा अच्छी एनर्जी बनाने में। ये अच्छी एनर्जी हमारे काम आएगी, तो धीरे धीरे फैट जो है वो कम होता जाएगा, उससे वेट लॉस प्रमोट होगा। अभी इसमें आपको समझना ये है, दो कॉन्सेप्ट समझने हैं, बेसल मेटाबॉलिक रेट क्या होता है और टोटल एनर्जी एक्सपेंडिचर क्या होता है। तो सपोज आपके शरीर, आप 24 घंटे सिर्फ सो रहे हो, जैसे मैंने पिछले वीडियोस में आपको बताया था, 24 घंटे पूरा सो रहे हो तो भी आपके शरीर को चलने के लिए एनर्जी की जरूरत होती है। तो 70 आप जो भी पूरे दिन में एनर्जी वेस्ट करोगे उसका 70% जो रहता है वो इसी रेस्टिंग मेटाबॉलिक कंडीशन को मेंटेन करने में चलता है। 5 से 8% आप जो खाना खा रहे हो उसको ब्रेक डाउन कर रहे हो, उससे एनर्जी बना रहे हो, इसमें यूज हो जाता है। 25 से 30% जो एनर्जी रहती है वो पूरे दिन में आप जो एक्स्ट्रा काम कर रहे हो, इन दो चीज़ों के अलावा, जैसे चलना फिरना, झाड़ू मारना, कपड़े सुखाना, खाना बनाना, ये सब काम में जो आप एनर्जी लगा रहे हो वो टोटल 25 टू 30% रहती है पूरे एनर्जी एक्सपेंडिचर का। इसका मतलब ये हुआ कि आप चाहे कितनी भी एक्सरसाइज कर लो, कितनी भी फिजिकल एक्टिविटी इंक्रीज कर लो, आपके पास केवल ये 25 से 30% है खेलने के लिए, ठीक है। तो अब इसमें अपन क्या देखेंगे आगे फिजिकल एक्सरसाइज में कि sedentary versus moderate versus active lifestyle हम किसे कहते हैं, उसका क्राइटेरिया क्या क्या है। फिर हम ये देखेंगे कि कितने घंटे आपको एक्टिविटी करनी चाहिए वेट लॉस करने के लिए या फिट रहने के लिए, कौन सी फिजिकल एक्टिविटी ज़्यादा अच्छे तरीके से वेट लॉस करवाती है, वेट लॉस प्लेट्यू ये क्या होता है और कैसे अवॉइड कर सकते हैं, कार्डियो और वेट ट्रेनिंग एक्सरसाइज जो होती है इसमें से बेटर क्या है वेट लॉस के लिए, ये भी हम इस पार्ट में देखेंगे। आते हैं नेक्स्ट पिलर पर जो है बिहेवियर, व्यवहार। इसका फोकस क्या है कि वेट लॉस, आप डाइट और एक्सरसाइज से जो भी वेट लॉस कर रहे हो वो बना रहे, इसके लिए आप क्या बिहेवियर में चेंज ला सकते हो। क्यों इंपॉर्टेंट है? ताकि आप अभी जो वेट लॉस कर रहे हो वो सिर्फ अभी अभी ही ना रहे, वो लॉन्ग टर्म में भी आपको काम आए। साथ ही साथ ये आपको आपके गोल पे फोकस करने में मदद करता है। सपोज आपने गोल डिसाइड किया है कि मुझे ये साल के अंत तक 10 किलो कम करना है, तो अगर आपका बिहेवियर अच्छा है, पॉजिटिव है, तो आप अपना गोल अचीव कर पाओगे। आप बुरे से बुरे टाइम पे ही पॉजिटिव कैसे रह सकते हो, अच्छी लाइफस्टाइल को अडॉप्ट अडेप्ट करके खुश रह के उसको कंटिन्यू कैसे कर सकते हो, ये सारी चीज़ें बिहेवियर में आती हैं। तो इसमें हम क्या-क्या देखेंगे कि ऐसे कौन सी ईटिंग हैबिट्स हैं जो हमारे वेट लॉस को प्रमोट कर सकती हैं, रिवॉर्ड साइकोलॉजी कैसे कर सकते हैं एक सस्टेनेबल वेट लॉस के लिए। हमने पिछले वीडियोस में बताया था कि अगर नींद अच्छी नहीं आ रही है, आप अच्छे से नहीं सो रहे हैं, तो भी वेट गेन होता है। तो वेट का और बेटर स्लीप का क्या कोरिलेशन है, साथ ही साथ क्या एक्टिविटी ऐसी करें कि हमारी नींद अच्छी हो जाए, ये सब हम देखेंगे। ऑल्दो ये मैं पहले ही बता चुकी हूँ आपको, बट ब्रीफली डिस्कस करेंगे यहाँ पर।
साथ ही साथ स्ट्रेस मैनेजमेंट, मतलब अगर आप स्ट्रेस में हो तो भी आपका वेट गेन होता है, तो किस तरह अपना स्ट्रेस कम कर सकते हैं, टेंशन न लेते हुए कैसे वेट कम कर सकते हैं, वो यहाँ पर डिस्कस करेंगे। चलिए अब आते हैं आखिरी पिलर पे, मेडिकल मैनेजमेंट। तो मेडिकल मैनेजमेंट का फोकस क्या है कि वो लोग जिनको ज़रूरत है उनको एक एक्स्ट्रा पुश देना है दवाइयों के थ्रू। ये किसके लिए इंपॉर्टेंट है? तो ऑब्वियसली सबके लिए इंपॉर्टेंट नहीं है। तीन कैटेगरी है जिनके लिए इंपॉर्टेंट है। पहला, अगर मोटापे का कारण कोई मेडिकल इशू है, जैसे डायबिटीज़ है, थायराइड के इशू है, पीसीओडी है, तो उसमें आपको पहले वो बीमारी ठीक करनी पड़ेगी, तभी आप फोकस कर सकते हो वेट लॉस पे। तो उनके लिए। दूसरा, अगर मोटापे के कारण स्पेसिफिकली अगर आपका बी एम आई थर्टी या पैंतीस के ऊपर है, थर्टी फाइव के ऊपर है, तो उन लोगों में देखा गया है कि हार्ट, डायबिटीज से रिलेटेड, किडनी से रिलेटेड कोमॉर्बिडिटीज या रिस्क बढ़ता रहता है। उन लोगों को जल्दी वेट लॉस करवाने के लिए मेडिकल थेरेपी की जरूरत पड़ सकती है। या फिर सुपर एक्सपर्ट के सुपरविजन में भी अगर आप वेट लॉस नहीं कर पा रहे हो पूरा प्रोटोकॉल फॉलो करने के बाद भी, तो हो सकता है आपको दवाइयाँ ऐड करनी पड़े। अब इसके अंतर्गत हम क्या-क्या देखेंगे कि किन लोगों को ये दवाइयाँ या मेडिकल मैनेजमेंट दिया जा सकता है, कब दिया जा सकता है, क्या-क्या ऑप्शंस हैं हमारे पास। जैसे कि आप सब जानते हो कि बेरियाट्रिक सर्जरी या वजन कम करने के लिए सर्जरी होती है, तो वो पॉसिबल है क्या? उसके अलावा कुछ दवाइयाँ भी आती हैं, दवाइयाँ ट्राई कर सकते हैं। क्या इन दवाइयों से या सर्जिकल ट्रीटमेंट से कोई साइड इफेक्ट हो सकता है? ऑफ कोर्स हो सकता है, बट वो कौन-कौन से हैं वो देखेंगे। साथ ही बेरियाट्रिक सर्जरी ये सेफ है क्या पूरी तरह से, वो हम देखेंगे। जैसे एक बिल्डिंग बिना पिलर्स के खड़ी नहीं हो सकती है, वैसे ही वजन कम करने का जो प्रोग्राम है ये, ये इन चार पिलर्स के अभाव में खड़ा नहीं हो सकता, सक्सेस नहीं मिल सकती वेट लॉस करने के लिए। वजन कम करना है सक्सेसफुली तो पांच पी लगेंगे आपको। प्रिसाइज इंफॉर्मेशन, मतलब आपकी जो, आपको जो नॉलेज है वेट के बारे में, वेट गेन वेट लॉस दोनों के बारे में, वो सही होनी चाहिए। दूसरी, पर्सनलाइज्ड अप्रोच, हर एक इंडिविजुअल के हिसाब से, हर एक इंसान के हिसाब से उसको उसका वेट गेन के प्रॉब्लम का सोल्यूशन दिया जाता है। तीसरा, पेशेंस, आपको सब्र रखना पड़ेगा। ये ऐसी कोई चीज़ नहीं है जो आपको रात भर में या एक महीने में या दो महीने में मिल जाए। परसिवरेंस, सब्र रखते रखते लगातार काम करते रहिए, एक गोल को निर्धारित करके उसके पीछे लगे रहिए। लास्ट पॉइंट, पॉजिटिव एटीट्यूड, मतलब आपको एक अच्छे एटीट्यूड के साथ आगे बढ़ना है, एक अच्छी विचारधारा के साथ आगे बढ़ना है, आपको सक्सेस जरूर मिलेगी। तो इस वीडियो में, पिछले दो वीडियोस में और आने वाले वीडियोस में मैं जो भी बताने वाली हूँ, अगर आप उसको शत प्रतिशत हंड्रेड परसेंट फॉलो करते हो, आप लोग बहुत अच्छे तरीके से अपना वेट लॉस कर पाओगे बिना अपना पैसा, अपनी एनर्जी और अपना आ, मेहनत खर्च किए बिना। तो अगले वीडियो में अब हम क्या देखने वाले हैं, कैलोरीज होती क्या है, कैलोरीज को काउंट कैसे करते हैं, अगर इंडियन मील खा रहे हैं हम तो उसके हिसाब से कैलोरीज का कैसा प्रोपोर्शन हम मैनेज करेंगे, और एक एवरेज रिक्वायरमेंट क्या होती है कैलोरी इंटेक की लाइफस्टाइल के हिसाब से। तब तक के लिए अपने अपने घरों में स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए।